दोस्तों क्या कोई मुर्गा बिना सिर के जिंदा रह सकता है वो भी एक दिन नहीं पूरे देड़ साल तक यकिन नहीं होता ना लेकिन ये बात बिल्कुल सच है पात मेसा काउंटी देश के फुरुईटा सहर की है जहां 10 दिसंबर 1945 को मुर्गी फार्म चलाने वाला लॉयड नाम का एक वेक्ती अपनी पत्नी क्लारा के साथ हमेशा की तरह मांस के लिए मुर्गों को काट रहा था वेक्ती मुर्गों का गला काटता जाता और महिला उसकी सफाई करती जाती थी गला कटने के बाद चंद मिंटों में मुर्गे अपना दम तोड़ दे थे लेकिन उनमें से एक मुर्गा ऐसा भी था जो की गला कटने के बाद भी इधर उधर दोड़ रहा था लॉयड ने उसे पकड़ कर एक डिबबे में बंद कर दिया उसे लगा कि वो मर गया होगा लेकिन जब अगली सुबा उसने डिबबा खोला तो वो आश्चेर चकित रह गया मुर्गा अभी भी जिन्दा था ये अपने आप में एक अनोखी घटना थी जिसकी ख़बर आग की तरह फैलने लगी और माइक नाम के इस मुर्गे को मिराकल माइक के नाम से जाना जाने लगा तो आपको ये फैक्ट पहले पता था कमेंट जरू करके बतागा